अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा, मेटा यानी कि फेसबुक के द्वारा एक ऐप का अनावरण किया गया है जो आपका instagram से जुड़ा हुआ है। तो आज हम लोग इसके बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे कि ये एप्लीकेशन है क्या और इसका उपयोग किस तरह से करेंगे। इसके बारे में कुछ और भी महत्वपूर्ण पॉइंट हैं और इसका उपयोग क्या सुरक्षित है और इसे ट्विटर का प्रतिस्पर्धी माना जा रहा है, तो उस पर भी हम लोग बात करेंगे। और देखिए, फेसबुक के बारे में बात करें तो आप सभी जानते हैं कि फरवरी 2004 में आई हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको कैलिफोर्निया यूएसए में देखने को मिलेगा। वहीं instagram देखें तो ये 2010 में आया हुआ था और ट्विटर देखें तो ये 2006 में आया था। इसका ट्विटर का हेडक्वार्टर कहाँ है? सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया यूएसए में आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी करें ना UPSC की, तो जो मुख्य परीक्षा यानी कि मेन परीक्षा होती है ना मेंस आपकी, उसका सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र तीन से जुड़ा हुआ ये टॉपिक है। विज्ञान प्रौद्योगिकी पढ़ते हैं ना, साइंस एंड टेक, उसी से जुड़ा हुआ है, ठीक है, ये याद ही रखिएगा आप लोग। तो मेटा ने एक ऐप का अनावरण किया है। मेटा का threads app एक टेक्स्ट आधारित मैसेजिंग ऐप है और जो आप देखते हैं कि लोकप्रिय माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म ट्विटर के समान है, ट्विटर के समान है। और आप देखेंगे इसमें threads app meta meta का माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म है। अगर आपसे क्वेश्चंस पूछ ले कि threads किसका माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म है, मेटा का। Threads app photo sharing Instagram के टेक्स्ट आधारित संस्करण के रूप में प्रस्तुत किया गया है और यह वास्तविक समय के अपडेट और सार्वजनिक वार्तालापों के लिए एक नया और अलग स्थान प्रदान करता है। और threads app पर सुरक्षित, निष्पक्ष और बिना किसी फिल्टर के विचारों का आदान प्रदान किया जा सकता है। threads app भारत सहित 100 से अधिक देशों में एप्पल ऐप स्टोर और गूगल प्ले स्टोर से मुफ्त में फ्री में डाउनलोड किया जा सकता है। आप लोग भी कर सकते हैं। और threads app क्या है? ये threads app meta का एक बिल्कुल नया माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म है। क्या है? प्लेटफॉर्म है। और ऐप को instagram टीम द्वारा डिजाइन और निर्मित किया गया है और इसे टेक्स्ट अपडेट साझा करने और सार्वजनिक बातचीत में शामिल होने के लिए एक मंच प्रदान करता है। और अगर आप लोग सेटिंग में जाएंगे ना किसकी, instagram की, तो वहां से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। और दिलचस्प बात यह है कि threads app आपके दोस्तों और फॉलोअर्स के मौजूदा instagram नेटवर्क का उपयोग आपके साथ करता है। और इसका मतलब, इसका मतलब है कि threads app के लिए साइन अप करने के लिए आपको अपने instagram अकाउंट का उपयोग करना होगा। वहीं से आप लोग साइन इन कर जाएंगे आप लोग उसमें। क्या threads app ट्विटर से अलग है? तो threads app एक ट्विटर क्लोन है। क्लोन कहने का मतलब क्या होता है पता है? उसका सेम, क्लोनिंग आप लोगों ने सुनी होगी ना, फोटो कॉपी कह लीजिए। ऐप को इस तरह से तैयार किया गया है कि सोशल मीडिया पर दृश्य सामग्री साझा किया जा सके। Threads app बिल्कुल ट्विटर की तरह काम करता है। ट्विटर में शब्द सीमा 280 शब्द होती है, इसमें 500 है, यानी कि प्रतिस्पर्धा कर रहा है किससे? ट्विटर से। ट्विटर की तरह threads app, थ्रेड ऐप में भी किसी के पोस्ट को अद्भुत अद्भुत या फिर रीपोस्ट भी कर सकते हैं। हालांकि ट्विटर के विपरीत एक बार पोस्ट करने के बाद थ्रेड ऐप में संशोधन की गुंजाइश की गुंजाइश नहीं होती है, ये भी आप लोग याद रखिएगा, तो सोच समझ के लिखा करिएगा। और ट्विटर के विपरीत threads app के हैशटैग का उपयोग नहीं कर सकते हैं आप लोग। हैशटैग का उपयोग कर लेते हैं ना आप लोग ट्विटर पर, तो उस तरह से नहीं, इसमें कोई ट्रेंडिंग अनुभाग भी नहीं अभी दिया गया है। हो सकता है कि आगे परिवर्तित हो, कुछ संशोधन हो, अपडेट हो। Threads app का उपयोग अगर आप देखें तो आप देखें threads app का उपयोग कर, करना ट्विटर से अलग नहीं है। ऐप खोलने पर थ्रेड को लाइक करने, रीपोस्ट करने, रिप्लाई करने या फिर कोट करने के लिए बटन दिखाई देते हैं इसमें। यह उपयोगकर्ता को एक ही पोस्ट में अधिकतम 10 फोटो साझा करने की अनुमति भी देता है आपका threads. और क्या instagram और threads app मूल रूप से एक ही है? जब आप threads app में फोटो और वीडियो साझा करते हैं तो वे instagram पोस्ट या रील्स के रूप में दिखाई नहीं देती हैं, ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए। इसका मतलब है कि instagram और threads दोनों मूल रूप से एकीकृत नहीं है, लेकिन उससे आप लोग जुड़ा हुआ देख रहे हैं। अब आपके मन में आता है कि क्या threads app सुरक्षित है? तो threads app में वही विशेषताएं हैं जो उपयोगकर्ता की सुरक्षा की दृष्टि के दृष्टिकोण से instagram में है, और जैसे आप उस सामग्री को फिल्टर कर सकते हैं और जिसमें आपकी रुचि नहीं है, कुछ ऐसा जो instagram पर पहले से ही उपलब्ध है। इसके अलावा अगर आप लोग देखें तो यह भी नियंत्रित कर सकते हैं कि कौन उत्तर दे सकता है या किसी पोस्ट में अंतर्निहित शब्द फिल्टर सहित उल्लेख कर सकता है, ताकि वे शब्द आप देखेंगे, वे शब्द आपको उत्तर, उत्तरों में दिखाई ना दे। और निजता से जुड़ा मुद्दा, तो ट्विटर की तरह थ्रेड ऐप खाते भी सार्वजनिक या निजी हो सकते हैं, और जिन खातों में instagram पर ब्लॉक किया है वे threads app पर भी स्वचालित रूप से ब्लॉक हो जाते हैं और सीधे थ्रेड ऐप के भीतर से खातों को अनफॉलो ब्लॉक कर सकते हैं आप। और उपयोगकर्ता की गोपनीयता के लिए मेटा पर भरोसा करने की बात आती है तो हमेशा संदेह होता है, यह देखते हुए कि कंपनी उपयोगकर्ता डेटा एकत्रित करने के लिए कैसे जानी जाती है या उनका उपयोग कैसे होता है। और आप देखिए इस बड़ी ऊंची कीमत पर ये डेटा बेचा जाता है, इसका अपना एक बाजार होता है। थ्रेड ऐप ट्विटर के मुकाबले बेहद पर्सनल जानकारी डेटा कलेक्ट कर रहा है और जैसे payment, contact, content, search, browsing history आदि को भी एक्सेस करता है। और थ्रेड ऐप हेल्थ और फिटनेस डेटा डेटा को भी कलेक्ट करता है, जो यूजर की प्राइवेसी के लिहाज से भी खतरनाक है। क्या है? खतरनाक है।
तो ये कहानी है आप देखेंगे threads की, और आप भी डाउनलोड करेंगे, उपयोग करेंगे तो आपकी समझ में और आ जाएगा कि इसका उपयोग किस तरह से होता है। बस आप लोगों को कुछ पॉइंट हैं उनके बारे में जरूर याद रखना चाहिए। हो सकता है कि आपको मुख्य परीक्षा में क्वेश्चंस पूछ ले, प्रीलिम्स में पूछ ले, तो मुझे लगता है कि इतना पढ़ लेंगे तो आप लोग आसानी से उसका जवाब भी दे लेंगे।